हेलो फ्रेंड्स, तो दोस्तों काफ़ी समय के बाद वीडियो अपलोड कर रहा हूं। तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि sub Meter जो होता है इसके connection हम कैसे करते हैं। तो दोस्तों बहुत आसान है इसके connection को करना। यहाँ आप देखेंगे दोस्तों, यहाँ मैं सबसे पहले आपको एक चीज़ बताता चलूँ कि जो हमारी पोल से लाइन आती है वो हमारी इनकमिंग लाइन होती है, उसको हम इनकमिंग कहेंगे। और जब जो मीटर के दूसरी साइड से निकल के घर में वायरिंग करी जाती है उसे हम आउटगोइंग कहेंगे। अगर मीटर को आप देखेंगे तो यहाँ पर लिखा हुआ भी है सप्लाई और लोड। तो सिंपली आपको क्या करना है दोस्तों, आज मैं इस मीटर के connection करके लोड देकर भी आपको दिखाऊंगा कि किस तरीके से ये होता है। तो हम यहाँ से इसको क्या करेंगे कि दोस्तों हम इसको यहाँ से खोल लेंगे। खोलने के बाद मीटर पे डायरेक्शन भी दिया हुआ होता है। यहाँ पर दोस्तों आप देखेंगे तो इसमें चार टर्मिनल दिए हुए हैं। चार टर्मिनल में जो मीटर से जो पोल से लाइन आती है, फॉर एग्जांपल ये हमारी पोल से आया हुआ है, तो इसमें जो रेड वाला वायर होगा वो फेस का होगा और जो ब्लैक वाला वायर होगा वो न्यूट्रल होगा। तो हम दोस्तों क्या करेंगे कि जो हमारा ये पहला वाला टर्मिनल है इस पर हम फेस कनेक्ट करेंगे और जो दूसरा वाला है इस पर हम ब्लैक वाला वायर कनेक्ट करेंगे। तो चलिए हम इस पर वायर कनेक्ट कर लेते हैं। तो ये देखें दोस्तों, याद रखें जो ये मैंने connection कर दिए हैं, जो मीटर जो पोल से connection आएगा, पहला वाला वायर जो होगा, अभी मैंने इसमें लाइन नहीं दी है तो आप ऐसा ना समझें कि आपको करंट ना लग रहा हो। तो ये इसके अंदर अभी लाइन नहीं है, तो जो लाल वाला वायर है वो हमारा फेस का होता है, वो टर्मिनल पे फर्स्ट टर्मिनल पे जाएगा। और जो ब्लैक वाला वाला वायर होता है वो हमारा न्यूट्रल का होता है, वो हमारा इस वाले टर्मिनल पे जाएगा। तो ये हमारी हो गई दोस्तों इनकमिंग यानी सप्लाई। अब हमें इस पे देनी है आउटगोइंग यानी लोड हमें देना है। तो लोड देने के लिए अब हमें connection कैसे करना है कि जो रेड वाला वायर है वो इसका connection, इसका डायग्राम मैंने दूसरी वीडियो में नीचे दे रखा है, आप देख लेना, मैं डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो का लिंक दे दूंगा। तो इसका जो ये फेस होगा, ये वाला टर्मिनल इसका फेस होगा, और जो न्यूट्रल होगा इसका वो ये वाला होगा यानी अर्थ। तो चलिए अब हम इसके connection भी आपको करके दिखा देते हैं। ये देखें दोस्तों, जो इसके फाइनल connection थे वो तैयार हो गए, यानी ये हमारा इनकमिंग कॉल इनकमिंग होगा सॉरी, और ये आउटगोइंग यानी लोड, ये सप्लाई हो गया, ये लोड हो गया, और इसके डायरेक्शन इस पे दिया हुआ भी है, यहाँ देखेंगे आप तो ये लिखा हुआ है सप्लाई और लोड, यानी सप्लाई वन का पहला टर्मिनल इससे जाके हमारा इससे मिल रहा है तो यानी वन, और ये दूसरा वाला टर्मिनल एस टू, तो एस टू एल टू, यानी ये सप्लाई और ये लाइन, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से इसके connection हो जाएंगे। अब हमारे जो ये दोनों वायर हैं, ये वाले वायर, ये हमारे लोड के लिए तैयार हैं। तो चलिए अब हम इसमें एक सप्लाई बोर्ड में आपको लगा के और करंट इसमें दिखाता हूँ। लेता हूँ।
ये देखें दोस्तों, जो इसके फाइनल Connection थे वो मैंने बोर्ड से कर दिए हैं और इस तरीके से जो हमारा मीटर के Connection होते हैं वो रेडी हो गए हैं। तो अब हम क्या करेंगे, इसको हम यहाँ से एक बार फिर देख लें। ये हमारे सप्लाई हो गई और ये हमारा लोड हो गया। और इसके Connection, जो लोड के Connection है वो घर की वायरिंग से कनेक्ट किए जाते हैं या एमसीबी बॉक्स जो होता है वहाँ मेन सप्लाई से कनेक्ट किए जाते हैं। यहाँ मैं आपको बोर्ड से कनेक्ट करके दिखा रहा हूँ। अब हम इसको क्या करेंगे कि जो हमारी ये बॉक्स है, लाइट का काम है दोस्तों, सेफ्टी पहले बरतनी है। तो अब हम इसको यहाँ से बंद कर देंगे और बंद करने के बाद अब मैं आपको इस मीटर को यहाँ से ऑन करके दिखाता हूँ। इसमें वायरिंग हम देंगे, सॉरी सप्लाई देंगे और फिर यहाँ पर हम लोड देकर आपको दिखाएंगे। ये देखें दोस्तों, मीटर के अंदर लाइट जल चुकी है, यानी अब हमने इसके अंदर सप्लाई दे दी है। अब हमारा जो ये बोर्ड है, हमने इसके अंदर इसको टेस्ट कर लेते हैं कि हमारा सही है या नहीं। ये टेस्टर से इसमें देख लेते हैं। ये देखें, आप देखेंगे हल्की सी लाइट जल रही है। ये देखें, बंद किया मैंने, ये लाइट जली, इसका मतलब जो हमारा ये Connection है वो ठीक है। अब हम इसमें कोई लोड दे के आपको, ये मैं बल्ब है, मैंने सीरीज बना रखी है, इसको मैं एक बार सीरीज से ही चेक कर लेता हूँ, दिखा देता हूँ आपको। ये देखें, इसका मतलब जो हमारे वायरिंग का Connection था, मीटर का Connection, वो ठीक है। और यहाँ भी मैं कुछ देर जला के रखूँगा तो ये ब्लिंकिंग भी मीटर करेगा, जो कॉल है, जिससे कि हम देखा देखा आपने दोस्तों, इसने ब्लिंकिंग किया, इसका मतलब हमारा जो Connection है वो मीटर का वो सही हुआ है। तो इस तरीके से दोस्तों आप Connection कर सकते हो। एंड I hope कि video आपको पसंद आई होगी। अच्छी लगी तो लाइक करें, चैनल को Subscribe करें। और दोस्तों कल मैं video अपलोड करूंगा कि sub meter में ऐसा हम क्या करें जिसकी मदद से हमारा जो बिजली का बिल है वो कम आए। अगर आप इस चीज़ में इंटरेस्टेड हैं और अगर आप ये जानना चाहते हैं कि हम sub meter में ऐसा क्या चीज़ लगाएं या कैसे Connection करें कि जिससे हमारा बिजली का बिल कम आए, तो नीचे ज़रूर कमेंट करें, फिर मैं कल video बनाकर अपलोड करता हूँ। एक बार फिर आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ, video पसंद आई तो दोस्तों लाइक ज़रूर करें। चलिए मिलते हैं एक नई video में एक नई टेक्नोलॉजी के साथ। तब तक के लिए bye bye and thank you for watching.